हाई अब्रीवन्स एशिकाल जी सार्यानू स्वागत है जी तड़ा सार्याना पंजाव एक्जाम्स यूट्यूब चैनल ते क्लर्क दी पर तीदी बेट कर रहे हैं कैंडिडेट्स दे लई फाइनली इंतजार खतम होंदा है क्योंकि पी ट्रिपल एस भी दी कलर्क दी जडी रिक्रूट्मेंट है वो आ चुकी है ते इस ताइसो प्लस वेकेंसियां दे नाल आई है तो इस वीडियो दे विच जी आपर डिटेल दे विच गलबात करांगे एजुकेशनल क्वालिफिक की होगा ते लास्ट डेट की है इना पोस्टा लेए अप्लाइ करन दी एक चीज़ हो ते आंदे विच रख्यों कि वीडियो ने एंड तक जरूर दसे हो क्योंकि क्लर्क दियां चुडियां पोस्टा ने उहों तिन कैटेगरीज में चाहियां ने सो मैं तिन्नों ही इस विद्यक योगता है ओहों अलग लग है तुसी अपनी विद्यक योगता दे अकॉर्डिंग आन पोस्ट अवस्टे अप्लाइ कर सकते हो ते इन्ना दे अप्लाइ करन दी लास्ट डेट भी अलग अलग है तो वीडियो नो एंड तक जरूर देख्यों ते इत्यान दाल किता होया सो स्टार्ट कर दिया सो सब तो पहला इश्तिहार है जी स्तारा ओफ दो हजार एक की ते एही सब तो वड़ा है ते एदे विच तेई सो चोहतर असांबिया ने गलर्क दिया सो अगर अपाँ डिटेल्स देखिए एदिया ता जी इश्तिहार जो है अज ही पब्लिश होया ते ऑनलाइन अप्लाइए कर अंदी शुरुआत मेती भी आज तो है मतलब कि तुसी आज तो ही एदे वास्ते अप्लाइए कार साग दियो ते एदी लास्ट वेट जो है जी ओहो हो ते ग्यारा दो हजार एक की है सो डेट्स जो नहीं चीए है ते आनविच रख्यों ते ए देई सो चोहत तर्क लर्क वेकेंसिज ने जड़िया ओनना दिया डेट्स ने ते अगर आप एना दे केटेगरी वाइज वर्गी करम देखे ताची तुसी ए अपने जोदो भी तुसी एपलाए करना होया थोड़ा जट्या अनल देखे हो क्योंकि एना ने हरे एक दिपार्टमेंट दे कोडिंग दस्या होया है सो डिपार्टमेंट से कवरी ज़रूर देख लेओ केड़े केड़े दित्ते गए ने ते उनना दे विच तो आडिया वेकैंसी जो ने कि निया कि निया दित्तियां गिया ने एक चीज होर के इना ने विमेन दिया जड़िया केटेगरी वाइज डिवीजन है उननना दिया सीजी यो पहला ही कार दिती है जिवेंगे तन पता ही के पंचाप देविच होन 30 परसेंट रिजर्वेशन है विमन वासते हार पोस्ट हां देविच तो इननने जी ये दे विच पहला ही केटेगरी वाइज वर्गी करन जो है वो करके दित्ता होया है तो ए तुसी अपने अ लिए अपने आप देख लेओ चो दो भी अपनी कैटेगरी करोगा जो ने केटेगरी ने वासते अप्लाइ ने रिच पर लोगेश से वनसे मिचन होगा थे उनन्हीं मैं ऑन्गेशन्मिचम दीनेकिश। पेस के लिए दा रख्या गया है ते सब तो जुरूरी गल अगर आपा विद्य क्योगता दी गल करिये ताजी सब तो पहला थोड़े को ले बैचलर्स डिगरी होनी चाहिए दिया किसे भी स्ट्रीम दे विच हो साइदी है पावे तुसी बीए कीती है बीसे कीती है बीकॉम की होई है ता तुस्य एदे वासे लिजिबल हो उस दे नाल थोड़े को ले एट लीस्ट वन हंड्रड एंट्वेंटी आर्स दा कोर्स होना चाहिए दा है कंप्यूटर दा यां इन्फरमेशन टेकनोलिजी दा ओफिस प्रड़क्टिविटी अप्लिकेशन यां डेस्क टॉप ते यां तुसी ओ लेवल दा अगर थोड़े कोले सर्टिफिकेट हैगा थोड़ा ओवी चाल जोगा ते उस दो बाद जी तीसरी जड़ी दे वासते इंपॉर्टेंट विद्यक योगता है ओ है कि यह कि तो नो एक टेस्ट जो है क्वालिफाई करना पोगा पंजाबी दे व जोगा ते इंग्लिश दा जड़ा टाइपिंग टेस्ट है ओवी जी बोडवलो कीता जाओगा मतलब कंड़क्ट थोड़े वास्ते सो इनना दे वेच्ट थोड़े कोले स्पीड जो है मिनिमूम थर्टी वर्ट्स पर मिनट दी होनी चाहिदी है ते एपॉइंटमेंट दो पहला ही होगा ते एहे क्वालिफाइंग नेचर दा ही होगा सिर्फ ते उस तो बाद जी क्वालिफाइज अ कॉम्पेटिटिव टेस्ट हो भी हैल्ट बाइद रिकूटिंग अथोरिटी ते उस देन आल नाल जी थोड़े को ले दसमी पत्दर दी पंजाबी पास किती होनी जरूरी है तो पांच विद्य की योगता मैंना ने रखियाने ते अगर आप उमर सीमा दी गल करिये ता जी जनरल दी उमर सीमा आठारा तो सैंती साल है ते बाकी जडियां रजर्व केटेगरी सुन्दियाने जिवेनों सूची जाती ते पच्छडी श्रेनी दे वसनीक उम वास्ती जी उपरली उमर सीमा दे विच दस साल दी छोट है सो संताली साल हो गी ओना दी एज ते विडोज डैवार्सिस ते होर कैटेगरी अफ मैरेड वुमेन आस पर इंस्ट्रक्शन से शुट बाई गर्मेंट आफ पंचाब ता जी इनना दी एज लिमेट जो है 40 एर्स छोट लागू हुएगी सो उननों वी दित्ती जाएगी ते रिजर्वेशन दा लाब जो है वो सिरोफ और सिरोफ पंजाब राज्दिवस नेका नोहीं मिलेगा ते राखवा करन दा लाब लेन दे लेई डॉमिसाल सेटिफिकेट होना जुरूरी है ते पांस साल दो पुरा वास देटाई सो ते एक सर्विसमेंग सेल्फ लिपेंडेंट वास दोसो ते हैंडीकेब्ट वास दे पांसो है ते हैं नॉन रिफांडेबल फीस है किसे भी हालत दे विच वापस नहीं होगी होन अगर आपा सेलेक्शन प्रोसीजर दी गाल करिए ता जी न दे लई अबज ती परिख्या जड़े कैंडिडेट सुल्टन टेस्ट पास कर लें देने जिनना दे मिनिममम फॉर्टी माक्स आजन देने मान लो हंगरड़ दा टेस्ट तो दे विच चाली नंबर आ जान देने ता जी उनना नू फिर नेक्स्ट स्किल टेस्ट देली बुलाया जाओगा ज पंचाबी दा टाइप टेस्ट जो है युनिकोड कंप्लाइंट फॉन्ट रावी विच ले आ जाओगा ते ए टेस्ट जो है जी सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर दा होवेगा ते ए क्वालिफाइ करना ही लाजमी है पाव अगर थोड़े उनत्ती भी टाइपिं उमीद्वारा विच्छो कुल सामिया तो तिन गुणा दे फैसले नुसा अर्निरदार्द गिंते विच उमीद्वारानु कॉंसलिंग ले बुलाया जावेगा ते अगर मैरेट दे विच कोई एक्वैलिटी दी गाल सामने ओंदी है ता जनम मिती नूँ अथे विचारया ज गिए ते सब तो जरूरी चीज के आहेछ नॉरमelाइजेशन होनि है तो इस्तरह नर्मयाइजेशन किते जीन है यह एतना कीती जाओगी तो फो इस चीज दा भी त्यानन के वेसे हूं वेस्ट आं मोस्ट अफ नाएimm चाहरए ग्रिशन क्योंद्वारा मालीज शारीए थे उ नो इमेल आईडी भी दित्ती होई है ते एक जरूरी है दे रिलेटेड हो और गाले के जड़े वित उसी सर्टिफिकेट है जो भी थोड़ी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ओ पंदरा नवंबर या कैड़ो भी जड़ी लास्ट रेट हुंदी है अपलाई करन दी जिमें एवल इस्तिहार देविच 18 नवंबर है तो 18 नवंबर तक देए उस तो पहला दे बढ़े होने चाहिए दे हम थोड़े सारे सर्टिफिकेट्स अगर थोड़े कोई सर्टिफिकेट उस तो लेट बढ़ेया हुया है ता तो हड़ी जो कैंडीडेट है उन्हों कैंसल किता जा सकते हैं ते इस तो बात दूसरा इश्तिहार है जी 18 आफ दो हजार एक्की ते एदे वस्ते में देट्स केरी सी भी एदिया थोड़ीयां जी चेंज ने एपलाए शुरू हों दी डेट सेम है ते एक्टूबर बट एपलाए सबमेट करनी लास्ट डेट जो है ओहो 15-11-2021 है शामी पांच वजे तक सो डेट्स जुरूर त्यान वेच रख्यों ते फीस पर दियाखरी में ती जो है जी ओहो ठारा ग्यारा दो हजार इकी है ते कलर्क आईटी दियां 212 असाम्दिया ने सो ए आईटी डिपार्टमेंट दे विच हों गया तो एदी जो एजुकेशनल क् आईटी जोतास देनिया ताँ यह दे वासते सिरफ औही डिटट्स योग होनगे जिनन ने बिटक किती हुए है कंप्यूटर साइंस दे वेच यह जिना ने बीच किती हुए है आईटी डेवेच यह बेचलर ओफ कंप्यूटर अप्लीकेशन भीसिया फिर ग्रेजूइट ए आविंग पोस्ट गैजुए डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन फ्रॉम रेकर गनाइस्ट उनिवर्सी तुसी अगर बीए भी किती हुए बड़ तुसी नाल पीजीडी सीए किता हुए है तां तुसी यह दे लगी अलेजिबल हो अदर्वाइस तुहटी जो बैचलर कंप्यूटर दे विच होनी चाहिए है इस दे नाल दूसरी योगता है अगेन के था नो जो पंजाबी ते इंग्लिश दा टाइपिंग टेस्ट जो है वह पास करना बहुगा ती स्पीड जो है ओ थर्टी वर्ट्स पर मिनट दी है ती उस तो इलावा जी दसमीं पद्दर पंजाबी पास किती होनी जरूरी है ते वला टेस्ट जो है दे विच ओ फॉर्टी परसेंट माक्स जोने थोड़े और जरूरी ने जड़ा टेस्ट डिपार्टमेंट वर्लो लो लिया जाओगा ती विद्द्य क्योगता दे छेड़े थोड़े सर्टिफिकेट ने करना चौनते हो कि उस्तों बाच जी तीसरा इष्टिहार है इष्टिहार नमबर उननी ऑफ दोहजार एक की ते लास्ट डेट जो है दीवी पंद्राग यारा दोहजारी की है शामी पंच मजे तक ते फीस पर हंडी आखरी में ते धारा घ्यारादो जारी की है ते अवल्या अन्याज येदे विच की मंगियां गयां विद्ध क्योगता मां तो येदे विच ओही कैंडिदेट सप्लाइ कार साग देने जिनना ने बीकॉम किती हुए है क्योंकि एह अकाउंट्स डिपार्टमेंट दियां पोस्ट आने सो बीकॉम अगल तुसी रेक अगनाईज रिनिव दोनों 30 वर्ट्स पर में रद्धी स्पीर नाल क्वालिफाई होना चाहिदा एह टेस्ट जो है डिपार्टमेंट ही लोगा थाड़ा रिटन टेस्ट क्लियर होन तो बाद ते पंचाबी दा फॉर्ट जो है जी हो रावी होगा ते दसमी पद्दर दी पंचाबी जो है वो प कोई हो रहे ते फिच कंफ्यूजन होवे देन तोसी कमेंट करके पोच्छा सागते हो ते एस तो इलावा जी जिवें कुछ केटेगरीज ने ओना दिया वकैंसी नहीं है गिया ता ओहो अगर उस केटेगरी दे विरुद्ध सामी अपनी अप्लाई कार देने ता जी अनना द दॉक्यूमेंट्स ने सारे रेडी करके रख्यों विकर्जों तो तो नो स्कैन करके एक फाइल बना नहीं पहोगी ते ओ अप्लोड करने बेंदेने पी ट्रिपल एस बीटेवे चैदा ही हुंदा के ता नो अपनिया सारी हैं डिग्री हैं डीमसी बगारा जोने यों सारी ही अप्लोड करने बेंदेने तो अगर स्टेल कोई कन्फियूजन है दें तुसी बुच सागते हुंदे बाक्यानल वीडियो जलूर शेयर करें तो थेंक यू जी थैंक्स फो वाचिंग